वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन आज अपनी सरकार का अंतरिम बजट पेश कर रही हैं। 2024 के लोकसभा चुनाव से ठीक पहले नरेंद्र मोदी की सरकार के इस बजट से जनता को क्या-क्या तोहफा मिलने वाला है, इस पर सबकी नजर है। शेयर बाजार को भी इस बजट के पेश होने का इंतजार है। देश के आम से लेकर खास तक सभी की निगाहें इस बजट पर टिकी हुई हैं। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने कहा, हमारी सरकार विभिन्न विभागों के तहत मौजूदा अस्पताल के बुनियादी ढांचे का उपयोग करके अधिक मेडिकल कॉलेज स्थापित करने की योजना बना रही है। इस उद्देश्य को पूरा करने के लिए इसकी जांच करने और प्रासंगिक सिफारिशें करने के लिए एक समिति गठित की जाएगी। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने कहा कि तीन प्रमुख आर्थिक रेलवे कॉरिडोर लागू किए जाएंगे। ये हैं, पहला ऊर्जा खनिज और सीमेंट कॉरिडोर, दूसरा पोर्ट कनेक्टिविटी कॉरिडोर और तीसरा उच्च यातायात घनत्व कॉरिडोर। मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी को समक्ष करने के लिए पीएम गतिशक्ति के तहत परियोजनाओं की पहचान की गई है। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने कहा कि रक्षा उद्देश्यों के लिए डीप टेक प्रौद्योगिकियों को मजबूत करने और आत्मनिर्भरता में तेजी लाने के लिए एक नई योजना शुरू की जाएगी। आगे वित्त मंत्री कहती हैं कि रूफटॉप सोलराइजेशन के माध्यम से एक करोड़ परिवार हर महीने 300 यूनिट तक मुफ्त बिजली प्राप्त करने में सक्षम होंगे। ये योजना अयोध्या में राम मंदिर में प्रभु श्री राम के अभिषेक के ऐतिहासिक दिन पर प्रधानमंत्री के संकल्प के अनुसार है। तो वहीं आगे वित्त मंत्री ने कहा, कृषि क्षेत्र की ओर वृद्धि के लिए सरकार फसल कटाई के बाद की गतिविधियों में सार्वजनिक और निजी निवेश और उसे बढ़ावा देगी। बजट भाषण में निर्मला सीतारमन कहती हैं कि कोविड के कारण चुनौतियों के बावजूद पीएम आवास योजना ग्रामीण का कार्यान्वयन जारी रहा और हम तीन करोड़ घरों के लक्ष्य को प्राप्त करने के करीब हैं। परिवारों की संख्या और आवश्यकता में वृद्धि को देखते हुए इसे पूरा करने के लिए अगले पांच वर्षों में दो करोड़ और घर बनाए जाएंगे। बजट भाषण में निर्मला सीतारमन ने घोषणा की, आयुष्मान भारत योजना के तहत स्वास्थ्य कवर सभी आशा और आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और सहायिकाओं तक बढ़ाया जाएगा। बजट भाषण में निर्मला सीतारमन ने कहा, अमृतकाल के लिए राजनीति बताई। उन्होंने कहा कि हमारी सरकार ऐसी आर्थिक नीतियां अपनाएगी जो विकास को बढ़ावा दे और बनाए रखे, समावेशी और सतत विकास की सुविधा प्रदान करे, उत्पादकता में सुधार करे, सभी के लिए अवसर पैदा करे, उन्हें अपनी क्षमताओं को बढ़ावा देने बढ़ाने में मदद करे और ऊर्जा निवेश और आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए संस्थानों के उत्पादन में योगदान दे। बजट भाषण में निर्मला सीतारमन ने आगे कहा, सरकार जीडीपी, शासन विकास और प्रदर्शन पर सवाल समान रूप से ध्यान केंद्रित कर रही है। अंतरिम बजट में आगे कहती हैं कि देश को हमारे युवाओं पर गर्व है जो खेलों और नई ऊंचाइयों को छू रहे हैं। 2023 में एशियाई खेलों और एशियाई पैरा खेलों में अब तक की सबसे अधिक पदक तालिका उच्च आत्मविश्वास स्तर को दर्शाती है। शतरंज प्रतिभा और हमारा नंबर वन स्थान खिलाड़ी प्रज्ञानंद ने 2023 में मौजूदा विश्व चैंपियनशिप कार्लसन के खिलाफ कड़ी टक्कर दी। आज भारत में 80 से अधिक शतरंज ग्रैंड मास्टर है, जबकि 2010 में ये संख्या 20 से कुछ अधिक थी। नारी शक्ति को लेकर बजट भाषण में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने कहा, 10 वर्षों में उच्च शिक्षा में महिलाओं का नामांकन 28 फीसदी बढ़ा है। एसटीईएम पाठ्यक्रमों में लड़कियों और महिलाओं का नामांकन 43 फीसदी है, जो दुनिया में सबसे अधिक से एक है। और ये सभी कदम परिलक्षित होते हैं। कार्यक्रम में महिलाओं की बढ़ती भागीदारी, तीन तलाक को अवैध बनाना, संसद और राज्य विधानसभाओं में महिलाओं के लिए एक बटे तीन सीटें आरक्षित करना, पीएम आवास योजना के तहत महिलाओं को सत्तर फीसदी से अधिक घर देने से उनकी उनकी गरिमा बढ़ी है।
kelanchal times, हर खबर पर हमारी नजर।